अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो टॉपिक है Excel all most important and fast shortcut. तो आज के वीडियो में हम Excel के वो सारे शॉर्टकट सीखने वाले हैं और इसी ट्रिक के ज़रिए से ही आप अपना कीमती टाइम बचा सकते हैं। और इसी वीडियो का मकसद भी यही है कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं आज का टॉपिक। हमारे पास कुछ सिंपल और बेसिक ट्रिक में से ट्रिक नंबर वन है Excel शीट के अंदर न्यू शीट ऐड करना। मैनुअली हम प्लस के निशान पे जब क्लिक करते हैं तो वर्कशीट के अंदर एक न्यू शीट ऐड हो जाता है। इसको डिलीट करने के लिए राइट क्लिक करना है, डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसका शॉर्टकट हमारे पास है शिफ्ट प्लस एफ अलेवन, यानी शिफ्ट को होल्ड करना है, एफ अलेवन को प्रेस करना है, नई शीट इस तरीके से भी हम क्रिएट कर सकते हैं। और शीट को आगे पीछे करने के लिए माउस कर्सर के साथ इसको पकड़ना है और इसको आगे पीछे भी कर सकते हैं। टू ओपन न्यू वर्कशीट, इसके लिए हम कंट्रोल प्लस एन को प्रेस करना है। इस तरीके से नया वर्कशीट ओपन हो जाएगा। डुप्लीकेट शीट के लिए राइट क्लिक करना है, मूव और कॉपी के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे शीट सेलेक्ट करके क्रिएट अ कॉपी के ऊपर चेक लगाना है। इस तरीके से हम डुप्लीकेट शीट बगैर कॉपी पेस्ट के बना सकते हैं। और अगर आपने किसी शीट को रिनेम करना हो, राइट क्लिक करके शीट के ऊपर या डबल क्लिक करके भी हम इसको रिनेम कर सकते हैं, यानी दूसरे नाम के साथ इसको सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट ट्रिक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है। इसके बारे में अक्सर इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि आपके पास रो कितने हैं और कॉलम कितने हैं एक शीट में। तो इसके लिए आपने क्या करना है, control plus shift plus down arrow, control plus shift plus right arrow को प्रेस करना है, पूरा शीट सेलेक्ट हो जाएगा और ऊपर आपको इस तरह नज़र आएगा दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो और सोलह हज़ार तीन सौ अड़तालीस कॉलम। इस तरीके से आप यहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट ट्रिक है freeze header row. Header row को फ्रीज करने का मतलब ये है कि जब भी हम नीचे जाते हैं या ऊपर जाते हैं हमारा हेडर रो अपनी जगह पे फ्रीज हो। तो इसके लिए अल्ट डब्ल्यू एफ आर हमने कीबोर्ड से प्रेस करना है, अल्ट को होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हमारा हेडर रो फ्रीज हो जाएगा। जब हम नीचे मूव करते हैं तो हमारा हेडर रो हम देख सकते हैं। या अनफ्रीज करने के लिए वी पे जाना है, यहाँ पे सिंपल अनफ्रीज करना है, दोबारा अपनी हालत में आ जाएगा। नेक्स्ट है सेलेक्ट रो कॉलम और पेज। तो वही सिंपल तरीका है। आपने क्या करना है, अगर आपने सेलेक्ट करना है तो कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, अगर सेलेक्ट नहीं करना है तो सिर्फ कंट्रोल डाउन एरो से भी आप नीचे सेल तक जा सकते हैं। और इसी तरह अगर राइट साइड पे जाना हो, शिफ्ट कंट्रोल राइट साइड एरो प्रेस करना है, तो इस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। लेफ़्ट एरो के साथ लेफ़्ट साइड वाले सेल आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ट्रिक है टू कॉपी और डुप्लीकेट एनी सेल वैल्यू। इसके लिए अगर आपने राइट साइड पे कॉपी करना है कंट्रोल आर प्रेस करना है,
और अगर नीचे सेल में कॉपी करना है तो इसके लिए हम कंट्रोल डी का इस्तेमाल करते हैं। कंट्रोल को होल्ड करना है और डी प्रेस करना है।
नेक्स्ट ट्रिक है टू सेलेक्ट इंटायर कॉलम, यानी जो सेल है उसका पूरा कॉलम सेलेक्ट करना है तो इसके लिए कंट्रोल प्लस स्पेस को प्रेस करना है, पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। और अगर रो को सेलेक्ट करना है
तो सेल की इंटायर रो को सेलेक्ट करने के लिए
शिफ्ट को हम होल्ड रखेंगे और स्पेस की हम प्रेस करेंगे तो इंटायर रो सेलेक्ट हो जाएगा। टू इंसर्ट रो, रो को इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस इसके ज़रिए से हम रो इंसर्ट कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस माइनस या अंडरस्कोर वाला की प्रेस कर दे तो डिलीट हो जाएगा। कंट्रोल जी के साथ अंडो हो जाता है, यानी रिवर्स के लिए यूज़ होता है। नेक्स्ट ट्रिक है to insert a column. Control space के साथ हमने कॉलम को सेलेक्ट करना है और शिफ्ट कंट्रोल प्लस के साथ या इज इक्वल टू की के साथ हम एक्स्ट्रा रो या मज़ीद रो इंसर्ट कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस माइनस वाले की के साथ हम इसको डिलीट भी कर सकते हैं कॉलम को। नेक्स्ट है to separate first name and last name. इसके लिए हमने फर्स्ट नेम लिखना है और कीबोर्ड से कंट्रोल ई को प्रेस करना है, पूरी कॉलम में फर्स्ट नेम आ जाएगा। इसी तरह अगर लास्ट नेम आपने अलग करना हो तो वो भी इसी तरह आप कर सकते हैं और ये अमल आप किसी भी सेल के साथ कर सकते हैं, पेज के सेंटर में, शुरू में या लास्ट में। जहाँ पे भी आप फर्स्ट नेम लिखेंगे, कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो फर्स्ट नेम आ जाएगा पूरी कॉलम में। इसी तरह लास्ट नेम के लिए भी हम यही तरीका यूज़ करेंगे। पहले सेल में हम लिखेंगे, बल्कि मैं एक कॉलम को इंसर्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ फर्स्ट नेम और कंट्रोल ई प्रेस करता हूँ और दूसरी कॉलम में लास्ट नेम लिखता हूँ और कीबोर्ड से कंट्रोल ई को प्रेस करता हूँ। तो इसी तरह हम first name and last name अलग-अलग कर सकते हैं। अब रिवर्स जाने के लिए कंट्रोल जी भी कर सकते हैं और कंट्रोल माइनस के साथ इसको डिलीट भी कर सकते हैं। टू मूव अ कॉलम, किसी भी कॉलम को दूसरी जगह मूव करने के लिए पहले कॉलम को सेलेक्ट करना होता है, फिर कर्सल जब प्लस कर्सल के ऊपर जब प्लस का आइकन आ जाए तो उसको राइट क्लिक करके दूसरी जगह पे मूव कर सकते हैं। आप देख सकते हैं आसानी के साथ मूव हो जाता है। और अगर आपने दोबारा इसको अपनी जगह पे करना है कंट्रोल जी कर दें।
यही सेम तरीका आप रो के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, पैराग्राफ के लिए भी कर सकते हैं, टेबल के लिए भी कर सकते हैं। आपने सेलेक्ट करना है और मूव करना है। Insert second line in a row, तो इसके लिए आपने सेल को एडिट करना है, अल्ट प्लस इंटर को प्रेस करना है तो एक रो के अंदर दूसरा लाइन इंसर्ट हो जाएगा। या डबल क्लिक करके एडिट करना है और अल्ट इंटर प्रेस करना है तो एक रो के अंदर दूसरा लाइन आसानी के साथ इंसर्ट हो जाता है या एक रो दो लाइनों में डिवाइड हो जाता है। नेक्स्ट ट्रिक है insert comment for a cell. इसके लिए shift plus F two press करना है तो किसी भी सेल के लिए आप कमेंट इंसर्ट कर सकते हैं, कमेंट वाली विंडो को इंसर्ट कर सकते हैं और कमेंट उसके बाद आप लिख सकते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक सेल के लिए रिपोर्ट पेंडिंग। इसी तरह आप मल्टीपल सेल के लिए अलग-अलग कमेंट लिख सकते हैं, एज अ रिमाइंडर भी आप इसको सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट है go to a specific value. इसके लिए एफ फाइव भी हम यूज़ कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस जी भी हम यूज़ कर सकते हैं। हमने जस्ट रेफरेंस में वैल्यू इंटर करनी है तो ओके करने के बाद हम डायरेक्ट अपने सेल पे पहुंच सकते हैं। ये काम हम कंट्रोल एफ यानी फाइंड से भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे गो टू ऑप्शन में हमारे पास स्पेशल का ऑप्शन है जिसके थ्रू हम बहुत सारा काम कर सकते हैं। नेक्स्ट ट्रिक है गो टू फर्स्ट और लास्ट शीट। तो इसके लिए कंट्रोल पेज अप के साथ हम फर्स्ट शीट पे जा सकते हैं, कंट्रोल पेज डाउन के साथ हम नेक्स्ट पेज पे जा सकते हैं लास्ट तक। हमारा फर्स्ट पेज के लिए कंट्रोल अप पेज और control down page last page के लिए। नेक्स्ट शॉर्टकट है to change number into date and time format. Shift control two के साथ हम टाइम फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं। शिफ्ट कंट्रोल वन के साथ हम नंबर फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं और शिफ्ट कंट्रोल थ्री के साथ हम डेट फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा हम सिस्टम डेट एंड टाइम को किस तरह इंसर्ट करते हैं, यानी मौजूदा डेट एंड टाइम। सेल को सेलेक्ट करना है और कीबोर्ड से shift control double quotation mark key press करना है करंट टाइम के लिए, और करंट डेट के लिए कंट्रोल प्लस सेमी कॉलन वाला की प्रेस करना है। इसी तरह अगर किसी टेक्स्ट को अंडरलाइन करना है तो कंट्रोल प्लस यू प्रेस करना है, और अगर कट टेक्स्ट लिखने हो तो कंट्रोल प्लस फाइव प्रेस करके भी अप्लाई कर सकते हैं, या पहले खाली सेल के ऊपर भी कंट्रोल प्लस फाइव अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो भी आप लिखेंगे उसके ऊपर लाइन अप्लाई हो जाएगा। और शिफ्ट कंट्रोल फाइव के साथ हम परसेंटेज का सिंबल ऐड कर सकते हैं या परसेंटेज अप्लाई कर सकते हैं।
किसी भी रो एंड कॉलम का डाटा ऐड करने के लिए सबसे पहले आखिरी ब्लैंक सेल में जाना है और कीबोर्ड से कंट्रोल इक्वल टू प्रेस करके ऑटोमेटिकली हम सम का फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह हम रो को भी ऐड कर सकते हैं। To find and change value F five या control plus H control plus G हम फाइंड एंड रिप्लेस के लिए यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं एक वैल्यू एम आर एफ को चेंज करना चाहता हूँ। मेरे डाटा के अंदर जितना भी बार एम आर एफ आया है इसको मैं चेंज करता हूँ सेवन नाइन एट नाइन से। रिप्लेस ऑल पे क्लिक करके वन टाइम रिप्लेसमेंट अप्लाई हो जाएगा जो कि फाइव हंड्रेड सेवेंटी नाइन एंट्री है। ओके करते हैं और दोबारा ओके करते हैं। नेक्स्ट करके ओके करना है। सारे चेंजेस जो हैं वो अप्लाई हो जाएगी। आपका मतलब जितना भी एंट्री है वो चेंज हो जाएगा। कंट्रोल ऐप के साथ हम किसी स्पेसिफिक वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं, कोई भी वैल्यू हो तो यहाँ से आप फाइंड कर सकते हैं कंट्रोल ऐप के साथ। मैं यहाँ पे कोई एंट्री टाइप करता हूँ जो कि मेरे पास डाटा में अवेलेबल है। पॉइंट पे क्लिक करके जितने बार आए हैं आप उसको देख सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। इसी तरह कंट्रोल एच के साथ हम रिप्लेस कर सकते हैं। डॉलर करेंसी के लिए हमने शिफ्ट कंट्रोल फोर के यूज़ किया था। डिफरेंट टाइप करेंसी के लिए हम दो तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं, या होम टैब के अंदर जो हमारा फॉर्मेट है वहाँ से हम कर सकते हैं, या कंट्रोल प्लस वन को प्रेस करके फॉर्मेट पे जाना है। फॉर्मेट सेल यहाँ पे करेंसी को चूज़ करके आप इसके डेसिमल को इंक्रीज डिक्रीज भी कर सकते हैं। डेसिमल यहाँ पे मैं ज़ीरो कर देता हूँ और यहाँ से मैं आर एस वाला जो है करेंसी सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे अप्लाई हो जाता है। इसी तरह डिफरेंट टाइप करेंसी आप अप्लाई कर सकते हैं अपनी कंट्री के मुताबिक। नेक्स्ट ट्रिक है to apply filter for specific name और वैल्यू। इसके लिए राइट क्लिक करना है उस नेम के ऊपर और फ़िल्टर को सेलेक्ट करके फ़िल्टर टाइप को यहाँ से सेलेक्ट करना है और ओके करना है। मैंने खालिद का जो नाम है वो फ़िल्टर किया और फ़िल्टर को हटाने के लिए shift control L shortcut use कर सकते हैं और एल डी एफ एफ का शॉर्टकट भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोबारा फ़िल्टर लगाएं, यहाँ से भी आप फ़िल्टर कर सकते हैं। और इसी तरह हम शिफ्ट कंट्रोल एल के साथ फ़िल्टर हटा सकते हैं। टू सेलेक्ट इंटायर कॉलम, इसके लिए हमारे पास शॉर्टकट की है control plus space. To select entire row इसके लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे शिफ्ट प्लस स्पेस। इसी तरह रो को हाइड करने के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करते हैं कंट्रोल प्लस नाइन और कॉलम को हाइड करने के लिए कंट्रोल प्लस स्पेस पहले सेलेक्ट करना है, उसके बाद कंट्रोल प्लस ज़ीरो के साथ हम इसको हाइड कर सकते हैं। To unhide row and column shift control nine and shift control zero का शॉर्टकट हम इस्तेमाल करते हैं, जिसके ज़रिए से हम रो एंड कॉलम को अनहाइड कर सकते हैं। अपने शीट में से फार्मूला को देखने के लिए हम डेटा को सेलेक्ट करते हैं और कंट्रोल प्लस टिल्डा के बटन से हम फार्मूला को शो कर देते हैं कि हमारे सेल में डाटा में कौन सा फार्मूला यूज़ हुआ है। मैंने कॉलम को सेलेक्ट किया और कंट्रोल टिल्डा का यूज़ किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी फार्मूला मैंने यूज़ किया है उस फार्मूला को यहाँ पे शो किया है। नेक्स्ट ट्रिक है to count numeric and non numeric value in your table. तो इसके लिए uh, पहले अपने डाटा को सेलेक्ट करना है और सबसे नीचे जाएं, यहाँ पे काउंट अठारह हज़ार पचास और न्यूमेरिकल काउंट ग्यारह हज़ार दो सौ छिहत्तर इधर पे शो हो रहा है। और इसके साथ अगर आपके पास कोई स्पेसिफिक टेबल है तो उसका एवरेज भी आपको दिखाएगा, मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू भी यहाँ पे आप शो करा सकते हैं। नेक्स्ट ट्रिक है get data from table range. Table range से डेटा अचीव करना या कंट्रोल टी के साथ भी आप टेबल क्रिएट कर सकते हैं, डाटा टेबल क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए हम कंट्रोल प्लस टी प्रेस करते हैं और my table has a header पे चेक लगा के ओके करना है। इस तरीके से आपके पास टेबल आ जाएगा। My table has a header के ऊपर चेक लगाया और अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे हेडर उसे अनचेक करके आपका हेडर वो गायब हो जाएगा, यानी अनफिल्टर हो जाएगा। और बैंडेड रो से चेक हटा के आप सिंपल टेबल बना सकते हैं शॉर्टकट के तरीके से। और यहाँ पे डिफरेंट टाइप टेबल के डिज़ाइन है और वो डिज़ाइन भी, भी आप अप्लाई कर सकते हैं इजीली। इसी तरीके से हम अपने इसी टेबल के लिए स्लाइसर फिल्टर भी इंसर्ट कर सकते हैं। इंसर्ट स्लाइसर में आप जो डाटा आपको चाहिए region wise, code wise, increase decrease जो भी है, असेंडिंग डिसेंडिंग वाइज आप यहाँ पे फिल्टर लगा सकते हैं। कोई भी आइटम आप सेलेक्ट करते हैं उसी का रेंज जो है वो आपको शो करा देगा और बकाया जो है आपका डेटा हाइड हो जाएगा। यानी स्लाइसर के थ्रू हम असेंडिंग, डिसेंडिंग और स्पेसिफिक वैल्यू हम अलग-अलग देख सकते हैं। और फिल्टर में सबसे बेहतरीन ऑप्शन जो है वो स्लाइसर के हैं। आप अपने डाटा टेबल के साथ अपना एक स्लाइसर लगाएं और अगर आपका डाटा बड़ा है तो आप आसानी के साथ इसको समराइज़ कर सकते हैं और स्लाइसर सेटिंग भी आप कर सकते हैं असेंडिंग, डिसेंडिंग में, और भी बहुत सारे काम आप स्लाइसर से करवा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.